Hey guys, a very good morning to all of you. So अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं मान सकता हूँ कि आपने टीयर फर्स्ट क्वालिफाई कर लिया है, तो उसके लिए मेरी तरफ से आपको कंग्रेचुलेशंस। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं DRDO A&A skill test से रिलेटेड सारी डिटेल जानेंगे। TYPING TEST, PHYSICAL TEST कैसा होगा, TIER 2 के बारे में, मेडिकल स्टैंडर्ड जो भी होंगे जिस जिस पोस्ट के लिए, और TIER 2 की डेट्स के बारे में, एक्सपेक्टेड डेट्स के बारे में जानेंगे। तो ये आप वीडियो बहुत कमेंट सेक्शन में ज़्यादातर इसी की थी कि ट्रेड टेस्ट के बारे में बताइए, SKILL TEST के बारे में बताइए। तो फाइनली वीडियो मैं डाल रहा हूँ। एंड दोस्तों अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हैं। आगे जो भी इन्फॉर्मेशन होगी डीआरडीओ से रिलेटेड या फिर और कोई वैकेंसी रिलेटेड तो मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता हूँ। एंड आप मेरा TELEGRAM GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एक इंग्लिश डिस्कशन के लिए है, एक आपका स्पेशली डीआरडीओ के लिए, एक गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जितनी वैकेंसी निकलती है। चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए चैनल को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ सारी पोस्ट के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर जितनी पोस्ट है, stenographer grade 2 English typing, and इसके अंदर आपकी ये administrative A English typing, administrative Hindi typing, store assistant English typing, store assistant A, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी हैं। तो यहाँ पर अगर आपको देखिए चेक कर लीजिए कि यहाँ पर आपको इसेंशियल रिक्वायरमेंट जो भी चाहिए। सबसे पहली चीज़ है SKILL TEST नॉर्म्स डिक्टेशन, ये आपकी स्टेनोग्राफर के लिए है। ये स्टेनोग्राफर जिन्होंने स्टेनोग्राफी कर रखी है या फिर कोर्स कर रखा है उनको खासकर पता होगा कि वो अलग ही लैंग्वेज होती है, उसके, उसके अंदर वर्ड्स बहुत शॉर्ट फॉर्म में होते हैं। जिस अगर कोई सेंटेंस है तो वो एक से दो वर्ड में लिख दिया जाता है, जबकि इंग्लिश में वो उतना ही लंबा होता है जितना हम लिखते हैं। तो ये इनको पता होगा। देखिए टेन मिनट्स में at the rate eighty words per minute की आपकी स्पीड होनी चाहिए, एट्टी डब्ल्यू पी एम की टेन मिनट्स के लिए, ठीक है। और ट्रांसक्रिप्शन जो आपकी होगी वो फिफ्टी मिनट्स होगी इंग्लिश में, ठीक है। ओनली ऑन कंप्यूटर्स लिखा हुआ है, ओनली ऑन कंप्यूटर्स, तो आपका डाउट खत्म हुआ है कि कंप्यूटर पे है कि नहीं, कंप्यूटर पे होगी, ठीक है। तो ठीक है, सबसे पहले स्टेनोग्राफर का ये खत्म हो, हो गया। तो आगे हम बात करते हैं आपके administrative assistant A English typing की। तो इसके अंदर देखिए SKILL TEST ऑप्शन कंप्यूटर पहले क्वालिफाई पहले क्लियर कर दिया। नोटिफिकेशन की बात बता रहा हूँ मैं आपको, रियल एंड जेन्युइन है, ठीक है। तो यही होगा जो होगा, ठीक है। SKILL TEST norms on computer, यानी कि जो भी होगा कंप्यूटर पे होगा। इंग्लिश TYPING करनी पड़ेगी आपको, और आपकी जो स्पीड आनी चाहिए वो थर्टी फाइव डब्ल्यू पी एम आनी चाहिए। दस मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, यानी कि दस मिनट में टाइम दिया जाएगा। कोई भी पैराग्राफ होता है आपके पास, कोई भी पैराग्राफ होता है उसको टाइप करना है दस मिनट में। जो आपकी स्पीड होगी, एवरेज स्पीड जो आती है आपकी, यानी कि एवरेज जो आपका एवरेज आएगा दस मिनट का जो भी आप लिखेंगे वो थर्टी फाइव डब्ल्यू पी एम आना चाहिए। यानी कि जो आपकी स्पीड होनी चाहिए वो थर्टी फाइव डब्ल्यू पी एम आनी चाहिए। आपको दस मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। Correspond to ten thousand five hundred K P D H, ठीक है। तो के डी पी एच का मतलब होता है की डिप्रेशन पर आवर, ठीक है, और फाइव की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड, ठीक है। तो एवरेज है ये, ठीक है। आपको सिंपल क्या ध्यान रखना है कि देखिए अब पूछ रहे हैं कि मतलब कैसे देंगे, बुक होगी आपके सामने। देखिए पैराग्राफ होता है, ठीक है, नॉर्मली मैं आपको बता रहा हूँ जैसा होता है। बाकी आप अपनी अगर आपकी TYPING TEST अच्छा है, यानी कि आपकी स्पीड अच्छी है तो आप इसको ईजिली क्वालिफाई कर ली जाएंगे, ठीक है। तो आप घर पे चाहे टाइपिंग मास्टर हो आपके पास, चाहे कुछ भी हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे आप कोई भी वैसे कोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप घर पे अपनी इतनी अच्छी प्रैक्टिस रखिए, अपने कीबोर्ड पे हाथ सेट कीजिए, ठीक है, तो जिससे आपकी क्या है thirty five W P M आ सके। दस मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, ठीक है। और जो भी चाहे अगर वो पैराग्राफ स्क्रीन पे देते हैं तो स्क्रीन पे देख देख के लिखना होगा, ठीक है। वैसे ज़्यादातर स्क्रीन पे होता है, नॉर्मली मैं आपको एज अ जनरलाइज बता रहा हूँ, ठीक है, मैं कोई कंफर्मेशन नहीं दे रहा आपको, ठीक है, क्योंकि मैं वही चीज़ें बताता हूँ जो कि कंफर्म होती हैं, जो कि लिखा हुआ है इसमें। आपकी जो thirty five W P M की स्पीड चाहिए, दस मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, ठीक है। दस मिनट में जो भी आप पैराग्राफ लिखेंगे, जो भी आप चीज़ें लिखेंगे, उसका एवरेज आपका thirty five W P M का आना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हिंदी TYPING की। हिंदी TYPING के अंदर वही थर्टी वर्ड पर मिनट चाहिए आपको, इसके अंदर फाइव वर्ड पर मिनट कम, लेकिन हिंदी TYPING, ठीक है। और कुछ बच्चे पूछेंगे फॉन्ट, ठीक है, जैसे कि फॉन्ट होता है कि मतलब कौन सा, तो वहाँ पे देखिए उन्होंने कुछ ऐसा मेंशन नहीं किया कौन सा फॉन्ट होगा, ठीक है। तो आप अपनी प्रैक्टिस सही से रखिए, ठीक है। Hindi TYPING thirty word per minute होगा और आपको दस मिनट का टाइम दिया जाएगा इसके अंदर, ओनली फॉर टेन मिनट्स का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। इसके अंदर नाइन थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर होने चाहिए, on an average five key depression for each word. Store assistant A grade English typing, इसके अंदर thirty five W P M की सेम सेम चीज़ें, थर्टी फाइव सारे कंप्यूटर पे हैं, देखिए सारे कंप्यूटर पे हैं, ठीक है। Thirty five W P M की स्पीड चाहिए, ठीक है। और इसके लिए आपको टाइम नहीं दिखाया हुआ इसमें, देखिए टाइम यहाँ पे देख रखा है टेन मिनट्स, ठीक है। इसके अंदर भी टाइम टेन मिनट्स है, इसके अंदर सब में टाइम टेन मिनट्स है, ठीक है। टाइम आपका क्या है, टेन मिनट्स है। और SKILL TEST आपका क्या होगा, कंप्यूटर पे होगा, thirty five W P M चाहिए इसके अंदर भी, इसके अंदर भी सब में थर्टी फाइव डब्ल्यू पी एम चाहिए। और हिंदी TYPING स्टोर असिस्टेंट में थर्टी पी एम चाहिए, ठीक है। जो हिंदी वाले उसमें थर्टी चाहिए, इंग्लिश वाले में थर्टी फाइव चाहिए। आपको टाइम दिया जाएगा थर्टी फाइव टेन मिनट्स का, जिसके अंदर आपको thirty five W P M की स्पीड दिखानी चाहिए, दिखानी होगी ऑन एन एवरेज, ठीक है। और जबकि जो की डिप्रेशन दबेंगे पर आवर, मतलब अगर एवरेज निकालेंगे तो उसका जो एवरेज निकलना चाहिए ten thousand five hundred K D P H का निकलना चाहिए ऑन एन एवरेज फाइव की फाइव की डिप्रेशन, ठीक है। आगे अगर आप पूछेंगे अगर स्पीड कैसे बढ़ाएं, देखिए स्पीड का कुछ नहीं होता, practice makes a man perfect. जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे किसी भी चीज़ की, उतनी ही आपकी स्पीड बढ़ेगी, उतनी ही आपकी फ्लुएंसी आएगी हर एक चीज़ में, चाहे वो इंग्लिश हो, वेदर इट इज़ इंग्लिश और whether it is any test, ठीक है। जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपका मतलब मेंटेलिटी, इंटेलिजेंसी बढ़ेगी, उसी चीज़ में आप उतने ही परफेक्ट होंगे, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, कंप्यूटर बैठिए, ठीक है। अब देखिए हम बात कर लेते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट की, जो कि अब मेन मेन चीज़ आती है इसमें फिजिकल फिटनेस है। इसके अंदर आपको क्या है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना पड़ेगा। इसके अंदर एक क्लर्क कैंटीन मैनेजर की भी थी, इसके अंदर आपकी देखिए एक्यूरेट TYPING स्पीड चाहिए। हम इसकी इसकी बात करेंगे, सिक्योरिटी असिस्टेंट जितनी फिजिकल वाले जॉब है उनकी थोड़े लेटर इन वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आपकी जो भी TYPING वाली है, ठीक है। और इसके क्लर्क कैंटीन मैनेजर, इसके अंदर क्या चाहिए, TYPING स्पीड चाहिए इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की, अगर हिंदी में देना तो twenty five word पर मिनट की चाहिए, ठीक है। और एट थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर दमने चाहिए for data entry in computer, ठीक है। उसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा था कैंटीन मैनेजमेंट में, वो आपके पास होगा ही। असिस्टेंट हलवाई कम क्लर्क, इसमें कुछ दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कुकिंग के अंदर, गवर्नमेंट के अंदर।
और व्हीकल ऑपरेटर ग्रेड ग्रेड में हम, मैं आगे बात करूंगा, आपके पास लेकिन ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए दो से तीन साल, ठीक है, फॉर टू फॉर टू और three years and light and heavy vehicle का आपको क्या चाहिए, वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि मोटर मैकेनिज्म वर्क कैसे करता है, गाड़ी कैसे चलती है, और कुछ डिफेक्ट आ जाए माइनर सा, आपको ठीक करना आना चाहिए। ये नहीं आप पूरे मैकेनिक हो, आपको ठीक करना आना चाहिए, ठीक है। और आपको एक मोटर कार अगर आप ड्राइव करते हो तीन साल का उसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए, सारी चीज़ एसेंशियल है, ठीक है। फायर इंजीनियर ड्राइवर के लिए आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए दो से तीन साल फॉर टू और थ्री व्हीलर का, ठीक है, टू और थ्री व्हीलर का लाइसेंस होना चाहिए, लाइट एंड हैवी व्हीकल्स का, ठीक है। नॉलेज होनी चाहिए ट्रैफिक रेगुलेशंस की आपके पास, आपको फिजिकल फिटनेस मतलब कैपेबिलिटीज़ यानी कि कोई भी ड्यूटीज़ होती हैं आपके स्टैंडर्ड ड्यूटी एक्टिविटीज़ करने की हिम्मत होनी चाहिए, ताकत होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए हम बात कर लेते हैं आगे, एग्जामिनेशन सिटीज़ क्या होंगी। ये भी एक डाउट हो सकता है बच्चों का कि एग्जामिनेशन सिटी क्या होगी। देखिए इसके अंदर आपकी कोई चॉइस नहीं ली जाएगी कि आपको इसमें होगा इसमें होगा, वो अकॉर्डिंग टू ऑपरेशन रिक्वायरमेंट वो आपकी सिटी सेलेक्ट करके देंगे TIER 2 की, आपको वहीं जाके देना पड़ेगा। तो इसके अंदर कोई आपको मतलब इसके अंदर आपकी कोई भी क्वेरी एंटरटेन नहीं करी जाएगी, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं TIER 2 की, ट्रेड 2 की, ठीक है। फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में बता रहा हूँ मैं, ठीक है। और जो भी TYPING वाले हैं उनका उनका यहाँ पे ख़त्म होता है, मैं इनकी बात करने वाला हूँ फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में और कैपेबिलिटी टेस्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, for the post of assistant halwai cum cook, halwai cum cook, it is mandatory to pass the trade test. Trade test क्या है, पास करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। फॉर द पोस्ट ऑफ हलवाई कम, ठीक है, उसको अपना ट्रेड टेस्ट पास करना पड़ेगा, ठीक है। For the post of vehicle operator A and fire engineer A, ठीक है, ड्राइविंग टेस्ट मैंडेटरी है, ड्राइविंग टेस्ट करके दिखाना पड़ेगा। To pass the typing test, ठीक है, अब देखिए to pass typing test is essential for the post of administrative assistant A, store assistant A, clerk canteen manager. तो TYPING TEST में पास करना मैंडेटरी है। It is mandatory to pass and the dictation and transcription test for the stenographer grade 2। Mandatory है सब कुछ, देखिए सब कुछ मैंडेटरी है, कोई भी चीज़ क्या है, मतलब कहते हैं ना एक चीज़ मैंडेटरी होती है, एसेंशियल होती है, ठीक है, और एक डिजायरेबल होती है। तो यहाँ पे कोई कुछ भी डिजायरेबल नहीं है, आपका सब कुछ एसेंशियल है, ठीक है। आगे आगे हम बात करें for the post of secretary assistant A, ठीक है, fire engineer driver A and fireman, it is it is mandatory to pass the physical fitness and capability test. Candidates undergoing physical fitness and capability test will do so at their own risk. It is to be noted that schedule, venue, detailed instruction for tier 2 will be available on our, our website after declaration of tier first examination result. आपको समझ में आ गया होगा इसके अंदर क्या बोल रखा है कि आपके अगर आप फिजिकल फिटनेस देते हैं या फिर कोई भी टेस्ट देते हैं जैसे आप, तो आपको अगर कोई भी हार्म होता है या फिर आप कोई भी आपको चोट वोट लगती है तो आप उसके लिए खुद जिम्मेदार होंगे, वो जिम्मेदार नहीं होंगे, ठीक है, सब में लिखा होता है। अब फिजिकल मेजरमेंट की बात कर लेते हैं for the above three post. Above three post कौन सी आपकी सेक्रेटरी असिस्टेंट ए ग्रेड, ठीक है, फायर इंजीनियर ड्राइवर ए, ठीक है, और फायरमैन, इन तीन के लिए ये सारे क्या है, ये फिजिकल स्टैंडर्ड्स हैं, फिजिकल मेजरमेंट्स हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कैपेबिलिटी कैपेबिलिटी टेस्ट। तो यहाँ पे देखिए हाइट होनी चाहिए आपकी 165 सेंटीमीटर और फीमेल की 157 सेंटीमीटर। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ये सब देख के ही फॉर्म भरा होगा, क्योंकि अगर ये इनमें कुछ प्रॉब्लम है तो आप रिजेक्शन हो जाएंगे डायरेक्ट। चेस्ट अनएक्सपेंडेड 81 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए नॉट एप्लीकेबल। और चेस्ट एक्सपेंशन आगे हम बात करें 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। वेट 50 के जी फॉर मेल मिनिमम और फीमेल के लिए 45। कोई फिजिकल डिफॉर्मिटी होनी चाहिए, बो लेग्स नहीं होनी चाहिए, नॉक नहीं, फ्लैट फुट नहीं होनी चाहिए, तो नॉर्मल चीज़ें पता होनी चाहिए। 2.5 सेंटीमीटर रिलैक्सेशन मिल सकता है और चेस्ट में भी और हाइट में भी अगर आप हिली एरिया से बिलोंग करते हैं तो। मेडिकल स्टैंडर्ड डिस्टेंस चाहिए सिक्स बाई सिक्स विजन का without any aid. Near vision normal होना चाहिए, ठीक है। अगर आप 40 साल के ऊपर के हैं, यानी कि एक्स सर्विसमैन की बात हो रही है, तो आप तो कुछ करेक्शन चल सकती है, कोई बात नहीं। Each eye must have full field of vision, एकदम बढ़िया विजन होना चाहिए, six by six in both eye. कोई नाइट एंड कलर ब्लाइंडनेस होनी चाहिए। डिस्टेंस सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए विदाउट एड। तो इसके अंदर आपको क्या करना है, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के अंदर आपको मेल कैंडिडेट्स को दिया जाएगा रनिंग सिक्सटीन हंड्रेड मीटर रनिंग करके दिखानी पड़ेगी सेवन मिनट्स टाइम में। और ये फायरमैन पोस्ट के लिए है, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, फायरमैन पोस्ट के लिए ये है carrying a weight of sixty three point five K G और वन एट्टी थ्री मीटर डिस्टेंस तक नाइन्टी सिक्स सेकंड के अंदर, और three metre vertical rope climbing ये सबके लिए है, ठीक है। ये, ये सिर्फ ओनली फायरमैन पोस्ट के लिए है, वेट वाला फायरमैन पोस्ट के लिए है। बाकी थ्री मीटर वर्टिकल क्लाइंबिंग, ठीक है, और three metre foot above the ground से twenty situps and two point five metre wide ditch होगी, landing on both feet, long jump, long jump मान सकते हैं टू अचीव इन एनी तीन चांसेस आपको मिलेंगे इसके अंदर लॉन्ग जंप वाले में, ठीक है, तीन चांसेस मिलेंगे। आगे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या है, 800 मीटर रनिंग है, पाँच मीटर टाइम में, sixty three point five weight carry करना है वन एट्टी थ्री मीटर तक within ninety six second, only for fireman post ये, ठीक है। Two point five metre vertical rope climbing है, two point five metre above the ground, fifteen situps और लॉन्ग जंप। तो लॉन्ग जंप और ठीक है, इसके अंदर आपको चॉइस दी गई यहाँ पे, जैसे कि लिखा हुआ है और, ठीक है, long jump of two point zero metre to achieve in any और any one of the three chances given, ठीक है। तो यही है आपका टेन परसेंट रिडक्शन मिलेगा जिनकी एज फोर्टी ईयर्स, फोर्टी ईयर्स से ज़्यादा है, यानी कि ex serviceman. Thank you for watching this video. If you like this video please subscribe the channel and hit the like button. And आपका जैसे कि अगर टीयर टू की डेट्स के बारे में पता करना है तो वो आपको तीन मई के बाद ही बता पाऊंगा मैं, तीन मई के बाद स्टेटस देख के लॉकडाउन का। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, जय हिंद।